हे गाइस, आइए Coordinate Geometry करते हैं क्लास 9 का। यहाँ पे हम सारे कंसेप्ट्स कवर करेंगे आपके एक्सरसाइज 3.1, 3.2 और 3.3 के, और उसके बाद मैं 14 क्वेश्चंस करूंगा जो कि सारे कंसेप्ट्स का मिक्सचर है और काफी अच्छे क्वेश्चंस है। मेरा नाम है दवनीत और आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। हमने नंबर लाइन देखी हुई है। अगर सपोज मुझे 2 प्लॉट करना है तो मैं क्या करता हूँ, मैं अपना 0 से लेता हूँ 2 डिस्टेंस, ये रहा 2, तो इसको प्लॉट कर दिया। और नंबर लाइन बनाते कैसे हम, 0 से 1 का डिस्टेंस लेता हूँ और सेम डिस्टेंस 1 से 2 का, 2 से 3 का, 3 से 4 का, एंड सो ऑन। ऐसे ही लेफ्ट साइड में। ऐसे ही अगर मैं एक और नंबर लाइन ले लूँ और फिर उसे घुमा के कुछ ऐसे कर दूँ तो ये बन जाता है मेरा कार्टेशियन प्लेन। तो ये कुछ ऐसा दिखता है। जहां पे ये दोनों नंबर लाइन इंटरसेक्ट करती है वो पॉइंट होता है O, जीरो नहीं होता है, O होता है, O फॉर Origin, ठीक है, O R I G I N। और ये वाली जो एक्सिस होती है जो लेटी हुई होती है उसे कहते हैं हम X-axis. तो पॉजिटिव वाले को एक्स मार्क करते हैं, नेगेटिव वाले को एक्स डैश। ऐसे ही ये जो ऊपर वाली है इसे कहते हैं y-axis. ऊपर पॉजिटिव वाली को वाई और नीचे नेगेटिव वाली को वाई डैश कहता हूं, ठीक है। तो ये जो पूरी एक्सिस है इसे हम कहते हैं वाई डैश, यानी ये पूरी लाइन है मेरी y-axis. ऐसे ही ये पूरी लाइन है X-axis, और जहां पे इंटरसेक्ट करती है वो पॉइंट है मेरा Origin, ठीक है। तो graph हो गया हमारा, कार्टेशियन प्लेन कहते हैं उसे। अब करते हैं प्लॉट, points को प्लॉट करते हैं। मैं यहाँ पे ये सारे points प्लॉट करता हूं और देखता हूं कि एक एक पॉइंट का मतलब क्या है। अब अगर मैं 3, 4 लूं तो इसका मतलब सबसे पहले x आता है और बाद में y, यानी इस 3, 4 का x कोऑर्डिनेट है 3, y कोऑर्डिनेट है 4। अब x कोऑर्डिनेट 3 का क्या मतलब, अब देखो 3, 4 है तो इसका मतलब Origin से डिस्टेंस X-axis में ये 3 है, यानी 0 से मैं 3 डिस्टेंस जाऊं तो ये 3 ये आता है। और फिर y एक्सिस से 4, फिर यहां से ऊपर 4 जाऊं ये रहा, तो ये है मेरा 3, 4, ठीक है। तो ये होता है हॉरिजॉन्टल जो पहले आता है, जो ये 4 होता है ये ऊपर जाते हैं तो ये वर्टिकल है। तो 3, 4 के लिए पहले मैं 0 से 3 गया और फिर 3 से ऊपर चला गया, तो ये है मेरा 3, 4।
सिमिलरली यहाँ पे माइनस टू है, तो क्योंकि माइनस है तो लेफ्ट साइड जाऊंगा, और पहले x माइनस टू है तो लेफ्ट साइड जाके जाता हूं मैं माइनस टू की तरफ, तो ये कुछ यहाँ आ गया। और ऊपर y ज़ीरो है तो कहीं ऊपर नहीं जाना, तो यहीं रुक जाता हूँ। तो ये वाला पॉइंट जो है मेरा, ये पॉइंट है माइनस टू कॉमा ज़ीरो। अब ये देखते हैं, ये है माइनस थ्री कॉमा थ्री, एक्स की वैल्यू माइनस थ्री, तो ज़ीरो से जाता हूँ माइनस थ्री की तरफ, ये रहा। और y की वैल्यू थ्री, यानी फिर यहाँ से ऊपर जाता हूँ थ्री, वन टू थ्री, थ्री ये रहा, तो यहाँ गए, ये वाला पॉइंट जो है मेरा ये होगा minus three comma three. Similarly बाकी हो जाएंगे। देखो अब यहाँ पे x की वैल्यू टू, y की वैल्यू माइनस फोर, तो x two y minus four नीचे जाऊंगा तो ये रहा मेरा। अगला है जीरो कॉमा माइनस टू, तो यहाँ पे x zero y minus two, x zero का मतलब लेफ्ट राइट नहीं जाना, y माइनस टू का मतलब y में नीचे जाना है माइनस टू, तो y से नीचे माइनस टू ये रहा, ठीक है। अब नोटिस करो माइनस टू कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा माइनस टू अलग अलग points हैं, ठीक है। तो जिस ऑर्डर में लिखते हैं उस पर फर्क पड़ता है, ओके। अच्छा अगला है माइनस वन कॉमा वन, यानी x की वैल्यू माइनस वन, फिर नीचे चले जाओ माइनस वन, तो ये y की वैल्यू माइनस वन, तो ये पॉइंट आ गया minus one comma minus one. इसके अगला है माइनस वन कॉमा फोर, यानी x माइनस वन, फिर ऊपर जाऊँ फोर, तो ये point minus one comma four. और इसके बाद है थ्री कॉमा ज़ीरो, यानी x से जाऊँ थ्री यहाँ पे और ज़ीरो है तो यहीं पे रुक जाता हूँ, तो ये वाला पॉइंट है मेरा थ्री कॉमा ज़ीरो, ठीक है। तो इस तरीके से हम प्लॉट करते हैं points, ओके। अब देखते हैं एब्सिसा और ऑर्डिनेट क्या होते हैं। ये बहुत ही सिंपल टर्म्स है, पता नहीं क्यों वियर्डली बताते हैं इसको। एब्सिसा होता है अगर x कॉमा y point है मेरा, तो x कोऑर्डिनेट होता है एब्सिसा, y कोऑर्डिनेट होता है ऑर्डिनेट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर इसका लूँ थ्री कॉमा फोर, तो इसका एब्सिसा होगा x कोऑर्डिनेट थ्री और ऑर्डिनेट होगा y कोऑर्डिनेट यानी फोर, ठीक है। ऐसे ही इसका क्या होगा, इसका एब्सिसा होगा माइनस वन और ऑर्डिनेट होगा माइनस वन। इसका, इसका एब्सिसा एक्स कोऑर्डिनेट होगा ज़ीरो और ऑर्डिनेट होगा माइनस टू, ठीक है।
इसके बाद बात आती है क्वाड्रेंट्स की। या देखो, अगर सपोज मेरे पास एक पिज्ज़ा है, इसको मैंने चार हिस्सों में डिवाइड करा, तो यार इसे वन टू थ्री फोर quadrant बोल देते हैं, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे भी आप देख रहे हो चार हिस्सों में डिवाइडेड है एक स्क्वायर, तो ये मेरा first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ quadrant आ जाता है, ठीक है, वन टू थ्री फोर। अब आप नोटिस करो यहाँ पे इस quadrant में मेरे points पॉजिटिव नेगेटिव है क्या क्या है ये चेक करते हैं। देखो फर्स्ट quadrant में मेरा पॉइंट सपोज थ्री कॉमा फोर है, ये थ्री कॉमा फोर है, तो आप नोटिस करो मेरा एक्स कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव, वाई भी पॉजिटिव। सेकंड quadrant में देखो, देखो एक्स जो पहला है वो नेगेटिव है, वाई पॉजिटिव है, और थर्ड में पहला नेगेटिव, दूसरा भी नेगेटिव, एक्स भी नेगेटिव, वाई भी नेगेटिव, और फोर्थ में देखो ये टू कॉमा माइनस फोर है, तो एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव, ठीक है। तो ये मतलब होता है क्वाड्रेंट्स का। हम quadrant को देख के बता सकते हैं कि ये कौन सी, इसके एक्स, एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा या वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। ऐसे ही मैं पॉइंट देख के बता सकता हूँ कि ये कौन से quadrant में होगा विदाउट graph बनाए। अगर दोनों पॉजिटिव हैं तो फर्स्ट quadrant, अगर एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है और वाई पॉजिटिव तो second quadrant, and so on. इसके हम Questions करेंगे, उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। तो आते हैं हमारे Questions पे, हमारे स्पेशल Teachoo Questions पे। मैं स्टार्ट करता हूं इस क्वेश्चन से। हमें बताना है कि ये पॉइंट माइनस थ्री कॉमा फाइव कौन से quadrant में है। अब विदाउट देखे कैसे बताऊंगा? मेरा x नेगेटिव है, y पॉजिटिव, और अगर मैं यहाँ पे बनाऊं तो ये plus plus minus plus minus minus mine plus minus होता है, तो x नेगेटिव है, y पॉजिटिव, तो ये सेकंड quadrant में लाई करेगा, तो डायरेक्टली ले सकता हूँ सेकंड quadrant. या एक और तरीका ये है कि मैं फिगर बनाऊं, यहाँ पे x की वैल्यू माइनस थ्री, वाई की वैल्यू फाइव, यहाँ ऊपर चला जाएगा, तो ये सेकंड quadrant में है, तो बी आंसर है मेरा। यहाँ पे हमें बताना है वो पॉइंट जिनके लिए एब्सिसा यानी एक्स कोऑर्डिनेट और ऑर्डिनेट यानी वाई कोऑर्डिनेट इक्वल है, वो कौन से quadrant में लाई करेंगे। अब एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट इक्वल है तो ये कब कब हो सकते हैं, यानी जब zero zero, one one, two two, Minus one minus one, minus two minus two and so on. यहाँ पे x coordinate y coordinate equal है, तो मतलब एब्सिसा ऑर्डिनेट इक्वल है। मुझे बता रहा है points अदर देन Origin, तो Origin को छोड़ दूं तो ये जो बाकी points है ये कौन से quadrant पे लाया करते हैं? यार इसके लिए ना मैं graph बना लेता हूँ। वन कॉमा वन मेरा ये वाला पॉइंट है, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू वन। फिर टू कॉमा टू क्या होगा, x की वैल्यू टू, यहाँ पे टू, ऐसे ही थ्री कॉमा थ्री, x की वैल्यू थ्री, यहाँ पे थ्री एंड सो ऑन। और फिर नीचे माइनस वन माइनस वन, तो x minus one y minus one ये, x minus two y minus two ये, x sorry x minus two y minus two, x minus three y minus three ये। आप नोटिस करो ये कौन कौन से quadrant में है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो फर्स्ट और थर्ड quadrant में, तो करेक्ट आंसर है सी। यहाँ पे गिवन है sign of abscissa and ordinate in second quadrant क्या होते हैं? ये होता है first second third fourth. Second quadrant में x मेरा नेगेटिव है और y पॉजिटिव है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये अगर सपोज पॉइंट लूँ तो ये है x minus two y minus y three, तो यानी एब्सिसा मेरा नेगेटिव है और ऑर्डिनेट मेरा पॉजिटिव है, तो माइनस प्लस आंसर है, यानी सी। अगला है abscissa of all the points on the x axis. हमने देखा था कि ये मेरी X-axis है, तो यहाँ पे पॉइंट सपोज ये है, तो ये है फोर कॉमा ज़ीरो, ऐसे ही ये है टू कॉमा ज़ीरो, ऐसे ही ज़ीरो कॉमा ज़ीरो Origin, ऐसे ही minus two comma zero and so on. Abscissa यानी x coordinate of all the points. अब मुझे इन सारे points का एक्स कोऑर्डिनेट बताना है। अब देखो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे फोर है, यानी चेंज होता रहता है। तो जितने मर्जी नंबर X-axis में हो उतने सारे points मेरे एब्सिस का होंगे, यानी एक्स कोऑर्डिनेट होंगे। तो यहाँ पे एब्सिसा आएगा एनी नंबर, कोई भी नंबर हो सकता है ना, यहाँ पे minus three, minus four, minus hundred, minus two thousand, कुछ भी हो सकता है। तो एब्सिसा यहाँ पे आएगा any number on the x axis. ये सिमिलर है पिछले वाले के। यहाँ पे हमें ऑर्डिनेट बताना है वो points जो X-axis में। अब देखो हमने क्या देखा था, ये पॉइंट था टू कॉमा ज़ीरो, ये था four comma zero, zero comma zero, minus two comma zero and so on. Ordinate यानी वाई कोऑर्डिनेट क्या है इन सारे points का, देखो यहाँ पे जीरो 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 जीरो, तो मतलब ordinate of all the points क्या है, जीरो, तो ए आंसर है।
ओके, अब पूछ रहा है एब्सिसा ऑफ अ पॉइंट यानी x coordinate of a point is positive in which quadrant. अब quadrant देखो, ये है मेरा first, second, third, fourth. X positive कहाँ पे होगा? यहाँ पे राइट साइड पे। तो पॉइंट या तो ऊपर हो या नीचे तो कोई फर्क थोड़ा पड़ता है, एक्स तो पॉजिटिव ही होगा ना। यानी यहाँ पे ये पॉइंट होगा एक थ्री कॉमा थ्री, ये पॉइंट आएगा थ्री कॉमा माइनस टू। तो यानी फर्स्ट और फोर्थ quadrant में मेरे एब्सिसा पॉजिटिव है, तो यहाँ पे बी आंसर है मेरा। ये वाले में कह रहा है on plotting the points O A B C और फिर ज्वाइन कर दूं तो फिगर कौन सी बनती है। तो पहले तो points प्लॉट कर देते हैं। ओ है जीरो कॉमा जीरो यानी ये वाला पॉइंट, ए है three comma zero, three comma zero, x की वैल्यू थ्री यहाँ पे और वाई की वैल्यू जीरो है तो यहीं पे रुक जाता हूँ, तो ये थ्री कॉमा जीरो। बी है थ्री कॉमा फोर यानी x की वैल्यू थ्री और फिर y की वैल्यू फोर, ये ऊपर वाला। और c है जीरो कॉमा फोर यानी x की वैल्यू जीरो पर y फोर है तो यहाँ से ऊपर चले जाता हूँ ये। इन सारे points को ज्वाइन कर दो तो ये कुछ ऐसे बनता है। अब नोटिस करो ये रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल कैसे है ये बता देता हूँ। देखो यहाँ से जीरो से लेके सी पॉइंट तक का डिस्टेंस क्या है, फोर यूनिट्स, क्योंकि हमें दिख रहा है one two three four, four units है। और जीरो से ए पॉइंट तक का डिस्टेंस क्या है, देखो हमें दिख रहा है one two three, three units. और आप नोटिस करो ये फोर है तो ये भी फोर है और ये थ्री है तो ये भी थ्री है, तो यहाँ पे ऑपोजिट साइड्स में इक्वल आ गई तो ये बनेगा रेक्टेंगल। ओके, अगले में कह रहा है अगर ये सारे points मैं graph में प्लॉट कर दूं तो फोर्थ quadrant में कौन कौन से points होंगे, तो कर देते हैं, आसान है। P की वैल्यू है माइनस वन कॉमा वन यानी x की वैल्यू माइनस वन, y की वैल्यू वन, ये। Q है x three y minus four, Q है x की वैल्यू थ्री y की वैल्यू माइनस फोर नीचे यहाँ पे। R है x की वैल्यू वन y की value minus one, one minus one ये। S है माइनस टू माइनस थ्री यानी माइनस टू और माइनस थ्री यहाँ पे ये वाला पॉइंट। और T है माइनस फोर कॉमा फोर यानी x की वैल्यू माइनस फोर पर y की वैल्यू पॉजिटिव है फोर यहाँ पे, ठीक है। तो P Q R S T हमने प्लॉट कर दिया। हमें बताना है कि इनमें से कौन कौन से पॉइंट फोर्थ quadrant में है। अब quadrant क्या क्या होते हैं मेरे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो फोर्थ quadrant में है आर और Q, तो डायरेक्टली लिख देता हूँ आर और Q, ये रहा बी।
यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि इस फिगर में P पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या क्या हैं। अब देखो P पॉइंट के कोऑर्डिनेट के लिए पहले तो मैं x से डिस्टेंस निकालता हूँ, तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ जाऊँ। अच्छा, इसके लिए एक और काम करते हैं, मैं काम करता हूँ P से एक लाइन बनाता हूँ जो कि यहाँ पे टच कर रही है और यहाँ पे टच कर रही है, ठीक है। यहाँ एक्यूरेट नहीं है, पर आप नोटिस करो यहाँ पे फोर है, यहाँ पे minus two, minus two x से है तो ये आएगा माइनस टू, और y की y कोऑर्डिनेट फोर है तो ये आएगा फोर, ओके। यहाँ माइनस टू यहाँ फोर, तो ये आएगा x की वैल्यू माइनस टू, y की वैल्यू फोर, बी, ओके। अब हम ये ट्रू फॉल्स वाला क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले तो मैं अपना graph बनाता हूँ। अब यहाँ पे फर्स्ट है point zero comma minus two, यानी x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू माइनस टू, ये पॉइंट ज़ीरो कॉमा माइनस टू ये लाई करता है y axis में। हाँ, ये मेरी y axis है और ये पॉइंट इसमें लाई करता है, तो ये है मेरा ट्रू। अगला है perpendicular distance of the point from x axis. यार ये ऐसा क्वेश्चन है जो बहुत लोगों को नहीं पता होता है, ठीक है, इवन इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पता होता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना परपेंडिकुलर डिस्टेंस का मतलब क्या होता है। उससे पहले मैं फोर कॉमा थ्री प्लॉट करता हूँ, x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू थ्री, ये वाला पॉइंट होगा फोर कॉमा थ्री। कह रहा है perpendicular distance from the x axis. यार देखो इस पॉइंट का डिस्टेंस X-axis से ये होगा, ठीक है, और ये डिस्टेंस आप मेजर करो तो ये देखो एक दो तीन, तीन यूनिट्स है, तो perpendicular distance of the point from x axis है इसका y कोऑर्डिनेट थ्री, ठीक है। अगर graph बनाओगे तब क्लियर होता है, पर अगर विदाउट graph करोगे तो पक्का गलत करोगे। आप X-axis से है तो फोर लिख देते हो, पर फोर नहीं है आंसर, आंसर थ्री है, ठीक है। ये बहुत कॉमन मिस्टेक होती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ये फॉल्स आ गया। थर्ड में कह रहा है कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट जिसका ऑर्डिनेट है माइनस हाफ, एब्सिसा है वन, यानी एक्स कोऑर्डिनेट वन है, वाई कोऑर्डिनेट माइनस हाफ है, तो ये क्या होगा वन कॉमा माइनस हाफ मेरे कोऑर्डिनेट, लेकिन यहाँ पे उल्टा गिवन है तो ये गलत है, फॉल्स। अगला है a point lies on y axis at a distance of two units from x axis. देखो X-axis से दो यूनिट्स, तो दो यूनिट या तो ऊपर होंगे या दो यूनिट नीचे होंगे, ठीक है। तो पॉइंट क्या आएगा मेरा, x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू टू, या ये वाला x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू माइनस टू। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट तो उल्टे गिवन है टू कॉमा ज़ीरो, तो ये गलत है। तो या तो ज़ीरो कॉमा टू होगा या ज़ीरो कॉमा माइनस टू होगा, तो ये है मेरा फॉल्स, ठीक है।
अब ये करते हैं, यहाँ पे हमें कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं इन सारे points के, तो निकालते हैं। P पॉइंट का देखूं तो देखो यहाँ पे x की वैल्यू वन और y की वैल्यू वन, तो P होगा वन कॉमा वन। अगला है Q, Q ये रहा, x की वैल्यू थ्री और y ऊपर नीचे नहीं जा रहा तो y की value zero, minus three comma zero. R, R ये रहा, R का देखूं तो X-axis का x कोऑर्डिनेट है माइनस टू और y कोऑर्डिनेट यहाँ से y को देखूं तो माइनस थ्री, तो ये आएगा minus two minus three. S, S ये रहा, S x coordinate two है, y coordinate वन है, तो two comma one. T, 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 T ये रहा, T यहाँ से फोर है, x coordinate y coordinate minus two, तो फोर कॉमा माइनस टू। और फिर O है Origin, Origin क्या होता है जीरो कॉमा जीरो, ये तो पता है हमें, पर यार ये मिस ना कर देना, कॉमन मिस्टेक है कि जीरो ओ मिस हो जाता है। ओके, यहाँ पे हमें quadrant बताना है या एक्सिस बतानी है जिसमें ये points लाई करते हैं, तो बस रफ में प्लॉट कर देते हैं और देख लेते हैं। X की वैल्यू पहले तो दे लेता हूँ, quadrant कौन से हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ। यहाँ पे minus three comma five, x की वैल्यू माइनस थ्री, वाई की वैल्यू फाइव, और ये वाई यहाँ ऊपर कहीं आएगा तो सेकंड quadrant. फिर अगला है x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू माइनस वन, x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू माइनस वन यहाँ पे, तो ये है फोर्थ quadrant. इसके बाद है x की वैल्यू टू, y की वैल्यू ज़ीरो, x की वैल्यू टू, y की वैल्यू ज़ीरो, ये। अब ये ये मेरा एक्सिस में लाई करता है, किसी quadrant में नहीं लाई करता, तो यहाँ पे quadrant ही लिखेंगे हम, एक्सिस लिखेंगे। और ये एक्सिस कौन सी है मेरी, X-axis, तो ये आएगा X-axis, ठीक है। Two comma two, two comma two ये वाला पॉइंट, ये है first quadrant. Minus three comma minus six, x की वैल्यू माइनस थ्री माइनस सिक्स, यहाँ नीचे आ जाएगा, कोई नीचे जाएगा, ठीक है, पेज से नीचे, पर यहाँ नीचे आएगा, तो ये है थर्ड quadrant, तो आंसर आ गया। अब प्लॉट करते हैं। यहाँ पे हमें ये सारे points गिवन हैं, तो x कोऑर्डिनेट गिवन है, y कोऑर्डिनेट ऐसे ही ये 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 मुझे प्लॉट करना है। अब देखो यहाँ पे ना गिवन है use scale one centimetre as point five point two five units. तो जितना हम अभी यहाँ पे ऐसे डंडी बना के वन टू थ्री लिख रहे थे, वन टू थ्री, इसकी जगह आप लिखो पॉइंट टू फाइव Point two five into two क्या होगा, point five, point two five into three क्या होगा, point seven five and so on, ठीक है। तो इस स्केल का मतलब ये है। तो जब मैं ऐसे graph बनाऊंगा तो देखो यहाँ से यहाँ वन सेंटीमीटर का डिस्टेंस पॉइंट टू फाइव लिया है, फिर अगला point five, point seven five and so on. अब बात आती है ये कहाँ तक बनाऊँ, तो उसके लिए आप x की मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू देखो। देखो मैक्सिमम है वन पॉइंट फाइव, मिनिमम है माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव, तो वन पॉइंट टू फाइव से माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव तक तो बनाना ही है। मैंने यहाँ पे सेफ लेने के लिए माइनस टू से टू ले लिया, ठीक है। ऐसे ही y के लिए, y देखो कहाँ से कहाँ तक है, मैक्सिमम है वन पॉइंट फाइव, मिनिमम है पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव से पॉइंट फाइव तक तो बनाना ही था। मैंने यहाँ पे अगेन टू टू बना लिया, पर आप वन पॉइंट फाइव से पॉइंट फाइव तक भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। इसके बाद बस प्लॉट ही करना है, तो प्लॉट देख लेते हैं। X की वैल्यू one point two five, one point two five ये रहा, y की वैल्यू माइनस पॉइंट फाइव ये रही, तो ये रहा। अच्छा पहले, अच्छा पहले तो Origin, ये x coordinate, x x dash, y y dash, फिर अपना पॉइंट लिख दिया one point two five minus point five, x की वैल्यू पॉइंट टू फाइव और y की वैल्यू वन, यानी ये पॉइंट टू फाइव, y की वैल्यू वन ये रहा। इसके बाद है x की वैल्यू वन पॉइंट फाइव, y की वैल्यू वन पॉइंट फाइव, x की वैल्यू वन पॉइंट फाइव, y की वैल्यू वन पॉइंट फाइव कहाँ गई ये, हाँ ठीक है। और इसके बाद है x की value minus one point seven five, minus one point seven five ये, और माइनस टू पॉइंट फाइव यानी ये वाला पॉइंट। तो कर दिया हमने प्लॉट। ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन था, इसलिए मैंने प्लॉट, इसलिए मैंने क्वेश्चन इंक्लूड करा है। अब ये वाला करते हैं। यहाँ पे हमें ये points प्लॉट करने हैं। यार प्लॉट करने के लिए ना पहले आप देखना x की मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू क्या है, ऐसी y की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या है। हम x कोऑर्डिनेट देखें सबके, तो x की मैक्सिमम वैल्यू है सिक्स, मिनिमम है माइनस सेवन, तो सिक्स से लेके माइनस सेवन तो बनाना ही पड़ेगा। Y की है मैक्सिमम, मिनिमम मैक्सिमम है टू, मिनिमम है माइनस थ्री, तो maximum two, sorry maximum two, minimum है माइनस थ्री। मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे बनाता हूँ graph माइनस सेवन से सेवन और माइनस सेवन से सेवन, ठीक है। पर जरूरी नहीं है आप इतना बड़ा बनाओ, आप बनाओ माइनस सेवन से सिक्स तक और फिर टू से माइनस थ्री, ऐसा भी बना सकते हो, आपके ऊपर है। पर क्योंकि सिमेट्रिकल हो जाएगा, अच्छा खासा अच्छा अच्छा दिखेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस सेवन से सेवन तक graph बनाया है एक्स और वाई में, ठीक है। अब प्लॉट कर देते हैं। पी पॉइंट है x की वैल्यू माइनस थ्री, वाई की वैल्यू टू, x की माइनस थ्री, वाई की टू, ये वाला पॉइंट।
Sorry origin, x coordinate x x dash y y dash, फिर पॉइंट प्लॉट करते हैं, पॉइंट पी। क्यू है x की वैल्यू माइनस सेवन, वाई की वैल्यू माइनस थ्री, एक्स की वैल्यू माइनस सेवन, वाई की वैल्यू माइनस थ्री, ये आर पॉइंट है मेरा, x की वैल्यू सिक्स, वाई की वैल्यू माइनस थ्री, एक्स की वैल्यू सिक्स, वाई की वैल्यू माइनस थ्री ये, और एस पॉइंट है मेरा, x की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू टू, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू टू यहाँ पे, ठीक है। इनको ज्वाइन कर दूं तो ये कुछ ऐसा बनेगा, और ये जो फिगर होती है ये होती है ट्रेपीजियम, ठीक है। हम अच्छे से पढ़ेंगे सारे क्वाड्रिलेटरल्स चैप्टर एट क्लास नाइन में, ठीक है, तो उसकी वीडियो का वेट करो अभी के लिए। अच्छा, जब आप एंड वाला एग्जाम दोगे ना तो आपको समझ आ जाएगा कि ये ट्रेपीजियम है, ठीक है। अभी नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं, हम कवर करेंगे इसको। ओके, अब बस एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें ये अजीबोगरीब फिगर गिवन है, मुझे बताने हैं वो points जिनका एब्सिसा जीरो है, यानी एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, जिनका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो, ये दिख रहा है मुझे ए, देखो यहाँ पे zero coordinate zero comma three है तो ए और ये एल दिख रहा है, यानी जितने भी points मेरे वाई एक्सिस में हैं वो मेरे, उनका एब्सिसा जीरो है। तो यहाँ पे ए एल है, पर यार एक चीज मिस ना करना, यहाँ पे Origin भी है जीरो कॉमा जीरो, तो तीन points आएंगे A zero L, sorry A O L, okay. अगला बताना है जिसका ऑर्डिनेट जीरो है, यानी वाई कोऑर्डिनेट जीरो है। वाई कोऑर्डिनेट जीरो देखो यहाँ पे ये जी का है, ये आई का है, यानी जितने भी points मेरे X-axis में है वो, तो वो होगा आई ओ और जी, जी आई ओ एक ही बात है। अगला है वो पॉइंट जिनका एब्सिसा माइनस फोर है, यानी x coordinate sorry minus five, यानी एक्स कोऑर्डिनेट माइनस फाइव। तो यहाँ से लाइन बनाता हूँ माइनस फाइव ऊपर से नीचे, मुझे दो पॉइंट दिख रहे हैं, एक डी देखो माइनस फाइव कॉमा वन और एक H minus five comma minus three, तो यहाँ पे है डी और एच। ओके ओके, यहाँ पे हमारी वीडियो खत्म होती है। इसके बाद आप chapter 3 class 9 coordinate geometry, इसके सारी एक्सरसाइज ट्राई कर सकते हो, 3.1, 3.2, 3.3, ठीक है, सारी आसानी से हो जाएगी। और सारी करना आप ट्राई Teachoo में जाके कंसेप्ट वाइज से, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो जितना शेयर हो सके उतना शेयर करना और वीडियो को सब्सक्राइब करना, ठीक है। आप जितना हमारी वीडियो को शेयर करते हो उतना हमें सपोर्ट मिलता है, और जितना आप हमें सपोर्ट करोगे उतनी हम बेटर वीडियोस और ज़्यादा वीडियोस बना पाएंगे आपके लिए। तो ये चैप्टर की तो एक ही वीडियो है, तो यहाँ पे एक ही प्लेलिस्ट होगी, बाद में हम शायद Questions भी डालें, प्रैक्टिस Questions। नेक्स्ट में हम अगला चैप्टर चैप्टर 4 करेंगे। अगर आपको बाकी चैप्टर्स देखने हैं class 9 के तो आप चेक कर सकते हो, ठीक है। चलो सी you guys.